हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम सब भक्तों को स्वागत है आज का श्रीमद् भागवतम की कक्षा में। तो आज हम श्रीमद् भागवतम तीसरा स्कंद इक्कीसवां अध्याय 45 श्लोक नंबर से लेकर 56 तक चर्चा करेंगे, जिससे ये अध्याय भी समाप्त होता है। और यहाँ पे आज जो चर्चा देखेंगे हम मनु और कर्दम मुनि के बीच में, जिसमें कर्दम मुनि जो है स्वयंभू मनु को स्वागत ही करते हैं और उनको प्रशंसा भी करते हैं और उनसे कुछ पूछते हैं। तो वो चीज़ हम आज देखेंगे मंगलाचरण के पास। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरून् श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितां तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमावों विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषः शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते। कृष्णाय कृष्णचैतन्य नामिने गौरद्विषे नमः। हे कृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। नीलाचलनिवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्रसुभद्राभ्यां जगन्नाथाय ते नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादिगौरभक्तवृन्द। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 रामा हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। सो तीन श्लोक 45, 46, 47 एक साथ ही देखेंगे। प्रविश्य आदिराजः सहात्मजः ददर्श मुनिम् आसीनं तस्मिन् हुतहुताशनं विद्योतमानं वपुषा तपस्युग्रयुजाशिरं नातिक्षमा नातिक्षामं भगवतः स्निग्धापाङ्गावलोकनात् तद्व्याहृतामृतकला पीयूषश्रवणेन च प्रांशुं पद्मपलाशाक्षं जटिलं चीरवाससम् उपसंसृत्य मालिनं यतर्हणम् असंस्कृतम्। सो अभी कर्दम मुनि उस पवित्र स्थल बिंदु सरोवर के परिसर में पहुंच गए जहाँ पे कर्दम मुनि का कुटीर है। तो वो देखे कि स्वयंभू मनु कर्दम मुनि बैठे हुए थे और वहाँ पे उनका जो प्रतिदिन जो यज्ञ करते वो यज्ञ किए और वो जो अग्नि भी ज्वल रहा है और वो यज्ञ शेष करके उनका जो है कार्यक्रम वो वहाँ पे बैठे थे। और वो जो उनका शरीर बहुत तेजोमय था हम्म, और वो लंबे भी थे और उनका आँख कमल के फूलों के पंखुड़े के जैसे थे और उनके जटा भी था और <clears throat> मगर उनके वस्त्र जो थे वो जैसे साधु के वस्त्र है वही थे। तो मगर उनका जो शरीर है ऐसे उनका साधु का वस्त्र है, जटा है और उतने अच्छे वस्त्र नहीं है, मतलब जंगल में है वो एक साधु संत के रूप में, तो फिर भी उनका जो कांति है, शरीर से जो कांति है वो छिपाया नहीं जा सकता। वो कांति प्रकाश हो रहा है और बाहर निकल रहा है। देखिए इतना साल कठोर तपस्या किए पश्चात जंगल में रह के भी उनका शरीर अभी भी कांतिमय तेजोमय दिख रहा है। क्यों? क्योंकि भगवान ने स्वयं अपना दृष्टि उनके ऊपर डाला है और भगवान के मुख से जो मधुर शब्द अमृत वाणी जो है उन्होंने श्रवण किया है, इतने दिन से तपस्या किया है, तो फिर इसका जो है तेज वो है उनका शरीर में वो बाहर निकल के दिख रहा है स्वयंभू मनु को। तो इस तरह से स्वयंभू मनु उनको देखे हैं और वो आए यहाँ पे अपने पत्नी और अपने पुत्री को लेके। तो यहाँ पे प्रभुपाद जी कहते हैं कि यहाँ पे जो है एक ब्रह्मचारी योगी के वर्णना किया गया है, क्योंकि इतने साल से तो ब्रह्मचर्य व्रत भी पालन कर रहे हैं हमारे कर्दम मुनि, अभी उनका विवाह नहीं हुआ है। तो हर कोई व्यक्ति जो है वैदिक संस्कार, वैदिक संस्कृति के अनुसार बचपन से जो है प्रत्येक व्यक्ति जो है पुरुष जो है ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं। तो विवाह होने तक <coughs> ब्रह्मचर्य का व्रत पालन करते हैं।
तो यहाँ पे इसलिए इसके कारण सही से ब्रह्मचर्य का व्रत पालन किया है, तो इसके कारण भी एक है जो उनका है तेजोमय है उनका शरीर, जो इसलिए और उसके साथ में जो तपस्या कर रहे हैं और उस युग धर्म जो है तपस्या, उस सतयुग में वो तपस्या युग धर्म कर रहे, भगवान को प्रसन्न किया, भगवान से वाक्य सुने। तो यही चीज़ प्रभुपाद जी हमको कहते हैं कि इस कलयुग में भी अगर जो ब्रह्मचारी ब्रह्मचर्य पालन कर रहे हैं वो भी इस तरह से सुबह में उठ के मंगल आरती अटेंड करना, फिर उसके बाद हरे कृष्ण महामंत्र को जप करना, आध्यात्मिक कार्य करना, ये सब भागवत श्रवण करना, तो इस तरह से हरिनाम भागवत श्रवण करके जो अच्छी तरह से ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं तो उनका भी शरीर स्वस्थ रहता है, उनका भी जो तेज कांतिमय रहता है, स्वस्थ शरीर और तेजोमय रहते हैं, उनका प्रकाशवान रहते हैं। तो इसलिए प्रभुपाद जी कहते हैं, आप देख सकते हैं हमारे ISKCON के भक्त जो गृहस्थ हो या ब्रह्मचारी हो, हर व्यक्ति जो है जो क्योंकि भगवान का वाणी को श्रवण कर रहे हैं, हरे कृष्ण महामंत्र जप कर रहे हैं, तो इसलिए हरे कृष्ण महामंत्र जप करके यहाँ पे प्रभुपाद जी बोलते हैं कि शरीर भी स्वस्थ हो जाता है, हुँ? और एक कांति भी आ जाता है फेस के ऊपर, मुख के ऊपर। तो ये सब चीज़ यहाँ पे बता रहे हैं। तो इस तरह से इनका भी दिखा है। और प्रभुपाद जी खास रूप से बोलते हैं कि जो ब्रह्मचर्य है पालन कर रहे हैं तो उनको सुबह नौ बजे तक सात बजे तक सोना नहीं चाहिए, उनको ब्रह्म मुहूर्त के समय में उठना चाहिए और आध्यात्मिक कार्य करना चाहिए, मुख्य रूप से हरे कृष्ण महामंत्र का जप। तो सुबह जो है ब्रह्म मुहूर्त का समय, मतलब प्रभुपाद जी यहाँ पे लिखते हैं कि सूर्योदय होने से डेढ़ घंटा पहले उठना चाहिए, तो सबसे वो जो है मुख्य समय है। और उस समय क्या करना चाहिए, चैतन्य महाप्रभु जो बोलते हैं युग धर्म जो पालन करना चाहिए। कलौ नास्ते वनास्ते वनास्ते व गतिरन्यथा हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम, हरे कृष्ण महामंत्र को जप करना चाहिए। तो इस तरह से यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वो युग धर्म को भी पालन करते, भगवान को भी प्रसन्न किए थे हमारे जो कर्दम मुनि। इसलिए कर्दम मुनि को देख सकते हैं कि वो जो कर्दम मुनि है उनका जो शरीर कांतिमय है, मतलब उनका शरीर का वस्त्र तो उतना अच्छा नहीं है या बहुत आभूषण नहीं है, वो क्या आ, बहुत सारे जो है गोल्डन ऑर्नामेंट्स जो है ज्वेलरी कुछ पहने नहीं वो, हाँ, फिर भी उन्होंने आ, उनका जो शरीर से कांति बाहर आ रहा है, जैसे कि एक मणि का कांति छिपाया ना जा सकता है, चाहे मणि के ऊपर थोड़ा मिट्टी भी लग जाए। हुँ? ऐसे ही प्रभुपाद जी यहाँ पे कर रहे हैं कि यहाँ जो मणि अभी उतना उससे पॉलिश नहीं किया, अनपॉलिश्ड है जम, फिर भी जो चमकता है मणि, कांति जो बाहर निकलता है, मणि समझ में आ जाता है, उसको छिपाया नहीं जा सकता मणि को। इसी तरह से यहाँ पे भी इनका जो है, जो उन्होंने आध्यात्मिक प्रगति, आध्यात्मिक शक्ति जो प्राप्त किए हैं, उसका भी छिपाया नहीं जा सकता है, वो दिख रहा है उसका कांति। अतो तजम उपायातं नृदेवं प्रणतं पुरः सपर्यया पर्यगृह्णात् प्रतिनन्द्यानुरूपया। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि और यहाँ पे हमारे स्वयंभू मनु आए हैं इनके कुटीर में हम्म, और आते ही उनको दंडवत प्रणाम किए हम्म, कर्दम मुनि को। और कर्दम मुनि उनको जैसे एक राजा को अतिथि सत्कार देना उसी तरह से उनको भी स्वागत किए हैं। तो <clears throat> यहाँ पे हम देखते हैं कि किस तरह से आदान प्रदान कर रहे हैं। पूरा सम्राट है, पूरा पृथ्वी का पालन करता है, जो स्वयंभू मनु स्वयं एक कुटीर में आके एक साधु को, मगर उन्होंने इतने बड़े राजा होकर भी उनको जानते हैं कि ये धर्म है, साधु संत जो है इनको हमको प्रणाम करना चाहिए, आदर दिखाना चाहिए। चाहे उनके पास धन नहीं है, मगर उनके पास जो है वो आध्यात्मिक धन है, भौतिक रूप से धन नहीं है, शायद आध्यात्मिक धन है उनके पास। तो आध्यात्मिक जो प्रगति की है, जिसके वजह से उनका स्थान बहुत ऊंचा है। इसके लिए यहाँ पे देखते हैं कि हम, हमारा वैदिक संस्कृति है कि बहुत बड़े बड़े भी राजा हो, मगर वो जो है उनके गुरु जो है वो ब्राह्मण होते हाँ इनके मुनि साधु संतों को, वैष्णव को वो प्रणाम करते, दंडवत प्रणाम भी करते। ऐसे ही हम देख रहे हैं यहाँ पे कि और यहाँ पे ऐसे साधु संत भी अगर ऐसे राजा आते हैं तो उनको भी आशीर्वाद देना चाहिए, ब्लेसिंग देना चाहिए, कृपा करना चाहिए। हाँ, यहाँ पे बता रहे और देखते हैं कि यही संभाषण ये दोनों के बीच में ये व्यवहार हम देखते हैं वैदिक संस्कृति सभ्यता में कैसे एक राजा, एक आदर्श राजा और एक आदर्श साधु संत कैसे व्यवहार करते हैं, ये हमको देखने के लिए आज और कल में मिलेगा, जिसमें आप देखेंगे ये सब चीज़। गृहीतार्हणम् आसीनं संयतां प्रणयन् मुनिः स्मरन् भगवदादेशं इत्याह श्लक्षणया गिरा। इस तरह से अभी वो देखे कि कर्दम मुनि ने हमको देख लिया है, पहचान लिया है और फिर बैठ गए राजा, मगर साइलेंट, चुप बैठे। और जैसे ही राजा बैठ गए, फिर कर्दम मुनि सोचने लगे, भगवान ने मेरे को क्या आदेश दिया था, क्या वचन बोले थे कि स्वयंभू मनु आएंगे, क्यों आएंगे, क्या करेंगे, क्या करना है उनको। तो फिर सोच के उस अनुसार से मधुर शब्दों से अभी जो है वाक्य कह रहे हैं स्वयंभू मनु के सामने कर्दम मुनि। तो कर्दम मुनि पहले अभी बात कर रहे हैं, तो क्या बात कर रहे हैं कर्दम मुनि, क्या कह रहे हैं स्वयंभू मनु को, वो देखते हैं अभी। तो उनका प्रशंसा करते हैं, हम्म? क्या प्रशंसा करते हैं, उस प्रशंसा में वो हम लोग बहुत सारी चीज़ समझ सकते हैं, वो प्रभुपाद के तात्पर्यों के माध्यम से। नूनं चंक्रमणं देव सतां संस्कृक्षणयते वधायच्च सतां यस्त्वं हरे शक्तिर्हि पालिनी। तो यहाँ पे बता रहे कि आपने तो ये जो <coughs> प्रचार प्रचार नहीं सॉरी हम लोग प्रचार के लिए जाते ये स्वयंभू मनु जो है वो भी पर्यटन कर रहे हैं। हम्म, यहाँ पे लिखे है ना। सो किसके लिए पर्यट पर्यटन कर रहे हैं? वो भी रथ लेके घूम रहे अपने पति और पत्नी और सेना को लेके। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है उनका राजा का कर्तव्य बता रहे हैं यहाँ पे आप जो आए हैं मेरे को हिसाब से जो है आप पर्यटन करते रहते राजा है, क्योंकि जो साधु संत है उनको रक्षा करना, आशीर्वाद, उनको रक्षा करना, संरक्षण देना, और जो दुष्ट लोग हैं, जो चोर लोग हैं, उसको तुरंत दंड देना, शिक्षा देना। तो इस कार्य से जो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए, शांति भद्रता सब मेंटेन करने के लिए पूरा समाज में आप जो है पर्यटन करते रहते हैं अपना रथ लेके, क्योंकि आप में, आप तो आपके अंदर में श्री हरि का जो शक्ति है, पालन शक्ति आपके अंदर में है ना। सो स्वयंभू मनु भी एक शक्ति आवेश अवतार है, तो उन भगवान का अवतार है, तो एक रूप से तो भगवान का क्या शक्ति उसमें है मनु में? पालन शक्ति। हरे शक्तिर ही पालनी, सो हरि के पालन शक्ति है आपके अंदर में। तो ये सत्य कथा बोल रहे हैं, सच बोल रहे हैं हमारे कर्दम मुनि। ऐसे नहीं कि कुछ भी फ्लैटरी करना है, आ, कुछ भी क्या बोलते हैं, अभी राजा है कुछ तो उनको प्रशंसा करना है, ऐसा नहीं, जो सत्य वाक्य है वो बता रहे। तो उन्होंने बोल रहे हैं कि आप ऐसे पर्यटन करते हुए इधर आए होंगे। <coughs> तो यहाँ पे प्रभुपाद जी कहते हैं कि हाँ, ऐसे पर्यटन करते हैं और कभी-कभी शिकार भी करते और ऐसे दुष्ट लोगों को दंड भी देते, क्योंकि क्षत्रिय लोगों को ऐसे दुष्ट लोगों को दंड देना चाहिए। जो क्रिमिनल रहते, चोर लेते, डाकू रहते, उनको कुछ ना कुछ दंड देना पड़ता है। कभी-कभी धर्म को स्थापना करने के लिए किसी लोग को मार भी देना पड़ता है। जैसे कि पुलिस है, आर्मी है, तो उनको कभी-कभी शत्रु को दंड देना पड़ता है, उनका मारना पड़ता है। जो लोग क्रिमिनल है या जो चोर डाकू लोग हैं या टेररिस्ट लोग हैं, उनको मारना पड़ता है, क्योंकि वो सबका नष्ट करेंगे, समाज में बहुत सारा उत्पात मचाएंगे। तो ऐसे लोगों को, ऐसे टेररिस्ट लोगों को, ऐसे क्रिमिनल लोगों को दंड देना पड़ता है, मारना पड़ता है। तो वैसे ही अधिकार यहाँ पे क्षत्रिय को भी रहता है, क्योंकि वो ही ड्यूटी कर रहे हो, पहले क्षत्रिय नाम से जो जाना जाते थे वैदिक संस्कृति सभ्यता में। तो इसलिए यहाँ पे बताए वदाया चासतम यस्त्वम, आप वध कर देते वो जो असत के मार्ग पे चलते और जो हाँ, आप अच्छे लोग नहीं हैं उनको वध कर देते आप, जो अधर्मी लोग हैं। तो ये आवश्यक है, मतलब हमारा जो वैदिक शास्त्र सिखाता है, भगवत गीता भी सिखाता है कि भगवान स्वयं बोलते परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि वयुगे। तो प्रभु भगवान बोलते धर्म संस्थापन करने के लिए ऐसे जो दुष्ट लोग हैं, हम्म, हम्म, उनको दुष्कृताम, उनको विनाश करने के लिए स्वयं भगवान आते और यहाँ भगवान जो है साधारण रूप से ऐसे क्षत्रिय को हम्म, युक्त करते हैं, नियुक्त करते हैं, उनमें पालन शक्ति देते हैं जिससे वो लोग ये कार्य कर सकते हैं और उनके माध्यम से कराते हैं। तो हम देखते हैं कि इसलिए भगवान स्वयं अर्जुन को कहते हैं, आप युद्ध करो और अधर्मी लोगों को जो है उनको वध करके धर्म का स्थापना करो। तो इसका मतलब ये है धर्म का स्थापना के हेतु कभी-कभी क्षत्रिय लोगों को हिंसा करना पड़ता है। तो इसलिए वो कभी-कभी किसी किसी को मारना पड़ता है उनको युद्ध में, और वो प्रैक्टिस के लिए कभी-कभी हंटिंग या शिकार के लिए भी जाते हैं, कुछ जंतु को भी मारते हैं। सो, आ, मगर प्रभुपाद जी कहते हैं कि जैसे कि ये शिकार करने का भी एक चीज़ यहाँ पे बताते हैं, जैसे कि आप डॉक्टर लोग रहते हैं या साइंटिस्ट लोग रहते हैं, तो अपना जो दवाई या जो एक्सपेरिमेंट करते हैं उसमें जो सबका हित होता है, सबका भलाई होता है, मानव जाति के समाज का हित के लिए रक्षा करने के लिए, तो कुछ कुछ हाँ कुछ एनिमल्स को कभी सेक्रीफाइस करना पड़ता है, वो रैट हो या रैबिट हो, जो भी है, फ्रॉग हो, मेंढक हो, जो भी। तो आ, ऐसे ही समझ लीजिए, प्रभुपाद जी और एक जगह पे ये चीज़ कहते हैं, यहाँ पे नहीं है। सो इस युग में जो कलयुग है, ये चीज़ बहुत ही डिफ़िकल्ट हो रहा है। आजकल के जो राजाएं हैं उनमें उतना सत्ता नहीं है, उनको धर्म का ज्ञान नहीं है, वैदिक संस्कृति जानते ही नहीं है, पालन तो करते ही नहीं है। तो इसके वजह से क्या है, उनको ऐसे क्रिमिनल लोग को तुरंत मारते नहीं है। हम्म? पहले तो ऐसे राजा रहते थे कि हम देखते परीक्षित महाराज जैसे देखे कि गाय का वो एक कली कली राजा जो है वो गाय को मारने का हत्या करने का प्रयास कर रहा था, उसको तुरंत दंड दे दिए, उसी क्षण में दंड दे दिए, उसी समय में तलवार निकाले। वो क्षत्रिय होता है, धर्म का रक्षा करने के लिए तुरंत तलवार निकालता है, वो क्षत्रिय होता है, वो राजा होता है, वो सही में राजा है, उसमें सही में दम है, सत्ता है, ऐसा है। मगर ऐसे अभी हम देखते हैं यहाँ पे जैसे सरकार है, इतना गाय को वध हो रहा है और सब हिंदू लोग भी चुप बैठा है और कुछ कहते नहीं है, और वो भी लाइक खा रहे हैं, गाय को खा रहे हैं, बोल रहे कम दाम में मिल रहा है, अच्छा टेस्टी है, खा रहे गाय का मांस को। ये गलत है। हम्म, सरकार को भी शिक्षा देना चाहिए, प्रजा को धर्म का शिक्षा देना चाहिए। हम्म, और सरकार को भी ये सब जो है, जो भी सरकार चला रहा है उनको तुरंत ये सब बंद करना चाहिए। उल्टा क्या कर रहा है सरकार, सोच रहा पैसा मिलेगा पैसा, तो ये सब गलत चीज़ें जो है, जो दारू या सिगरेट या गाय का वध करने का, ये सब चीज़ के लिए परमिशन दे रहा है। क्यों? पैसा मिलेगा, पैसा, धन के आशा से। और वो प्रजा का जो है वो अधर्म के पथ में जा रहे, अधर्म के अधर्मी बन जा रहे, उसके बारे में सोच नहीं रहे, जिसके वजह से बहुत सारा उत्पात मचा रहे। ऐसे लोग जो हैं बहुत सारा उत्पात मचा रहे, ऐसे जो गोमांस खा के बहुत सारा उत्पात मचा रहे, और ऐसा गोमांस गो गोमाता को वध करके इसके वजह से बहुत सारा जो है प्रकृति के वैपरीत्य का सामना सब समाज में हर एक को करना पड़ रहा है।
तो मगर इस समाज के जो लीडर है उनको पता नहीं, वो सिर्फ अपना बंगला बना लिया, अपना बंगला में बैठ के मौज मस्ती कर रहे हैं और क्या है जो सामान्य प्रजा है उनको पीड़ा पहुंचा रहे हैं, उनको वध कर दे रहे हैं, उनका वध हो जा रहा है उनके कारण। प्रभुपाद जी कह रहे हैं यहाँ पे। तो इसलिए आज ऐसे राजा ऐसे नहीं है जो वैदिक संस्कृति को हाँ, पालन करे और इस तरह से जो क्रिमिनल है, जो भी हाँ, गौ माता को हत्या करता है वो क्रिमिनल है, वो बहुत बड़ा पाप कार्य है। मगर आज के जो आ, कुछ कुछ लोग रहते हैं वो लोग सोचते हैं कि ये पाप नहीं है, वो लोग सोचते खा सकते हैं गौ माता को भी, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो यही समस्या है, बहुत बड़ा समस्या है, सबसे बड़ा समस्या है, और प्रजा भी समझता नहीं है। ऐसा लोगों को अपना लीडर के जैसे चुनता है जो वैदिक संस्कृति को जानता नहीं है। सो <coughs> योर्केन्द्वग्नीन्द्रवायूनां यमधर्म प्रचेतसां रूपाणि स्थानादर्शे तस्मै शुक्लाय ते नमः। तो इसलिए आप जो है इस धर्म का संरक्षण करने के लिए, धर्म का रक्षा करने के लिए, परिपालन करने के लिए अलग अलग हाँ जो है देवताओं का रूप धारण करते, क्योंकि आप स्वयं विष्णु हो। जैसे कि जैसे अवसर पड़े आप ऐसा कुछ भी कार्य कर सकते जिसका सूर्य भगवान का या चंद्रमा का या अग्नि का या इंद्रदेव का, वायु का, यम का, धर्म का, वरुण का, किसी का भी आप धारण रूप धारण करके, मतलब रूपानि स्थान आदर्श, ऐसे अलग अलग रूप, मतलब ऐसे सब कार्य करते जो ये सब देवी देवता करते वो सब कार्य आप भी करते हैं जब ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि आप विष्णु स्वयं हो, इसलिए मैं आपको अपना प्रणाम अर्पण कर रहा हूँ। तो एक मुख्य चीज़ है यहाँ पे, देखिए क्षत्रिय को तो ब्राह्मण को प्रणाम अर्पण करना है, क्योंकि ब्राह्मण का जो स्थान है क्षत्रिय से ऊंचा है सामाजिक ओर से। मगर यहाँ पे जो राजा होता है वो भगवान के प्रतिनिधि होता है। ऐसे जो पालन करता है, पोषण करता है सबका जो राजा है, ऐसे राजा जो कभी भगवान का ही अवतार भी हो सकता है, जैसे स्वयंभू मनु, या भगवान के प्रतिनिधि भी हो, तो ऐसे राजा को चाहे वो क्षत्रिय हो या जो भी हो, भगवान का अवतार कोई कोई भी रूप में आता है, शुकर में रूप में भी आ जाता है, हम क्या करते हैं उनका प्रणाम करते और सबको प्रणाम करना है। सब जितने भी लोग हैं, हर व्यक्ति, हर जीवात्मा को भगवान को कौन सा भी रूप में भगवान आए उनको प्रणाम करना ही चाहिए। उसके उसके लिए देखना चाहिए कि भगवान के अवतार अगर वो ब्राह्मण ब्राह्मण में या क्षत्रिय में या वैश्य में या शूद्र में या शूकर में किसी के रूप में भी आए भगवान, जैसे वराह अवतार में आए, सब उनको प्रणाम करते हैं। ऐसे उसमें नहीं देखना चाहिए। जैसे कुछ लोग मजाक उड़ाते हैं, आपका भगवान क्या है शुकर रूप में है, ऐसा क्या भगवान होता है, आप पागल लोग हैं, ऐसे भगवान को पूजा कर रहे हैं, शुकर को पूजा कर रहे हैं आप, ऐसा लोग सोचते हैं जो मूर्ख लोग हैं, नास्तिक लोग हैं। तो ये ऐसा मूर्खता नहीं प्रदर्शन करना चाहिए। हमको सीखना चाहिए यहाँ पे हमारे कर्दम मुनि से।
तो ऐसे ही भगवान के जो प्रतिनिधि होते हैं, वो भी जो राजा होते वो भी सब उनका भी, सबको भी उनको प्रणाम करना चाहिए। <coughs> तो नेक्स्ट चीज़ देखते हैं क्या है। न यदा रथम् आस्ताय जैत्रं मणिगणार्पितं विस्फुराच्चण्डकोदण्डो रथेन त्रासयन्नघान् सुसैन्यचरणक्षुण्णं वेपयन्मण्डलं भुवः विकर्षन् बहिता बृहतीं सेनां पर्यतस्यंशुमानिव तदैव सेतवः सर्वे वर्णाश्रमनिबन्धनाः भगवत् रचिता राजन् भिद्येरन् भतदस्युभिः। तो आप अगर अपने रथ सुशोभित रत्नों से अलंकृत जो रथ है उसको आप चढ़ के अगर हम्म, आप अपना जो धनुष है उसका शब्द नहीं सुनाएंगे, हम्म, ये आपके आर्मी जो आपका सेना है उसका चलने का शब्द नहीं सुनेगा, तो ये लोग सब जो चोर डाकू लोग हैं ये लोग सब कैसे डरेंगे, ये सब लोग कैसे कंट्रोल में रहेंगे? आपका आने का शब्द सुन के ही पहचान के सब ठीक ठाक हो जाता है। हर व्यक्ति अपना अच्छा काम अच्छी तरह से वर्णाश्रम के धर्म के अनुसार सेवा करता है, हम्म, क्योंकि आप सूर्य के समान घूमते रहते हैं, तो इसके वजह से आ, ये सब जो है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन होता है, हम्म, जो है। और ये जो है, नहीं तो अगर आप ऐसे भ्रमण नहीं करेंगे तो क्या हो जाता, जो रोग्स एंड रास्कल्स, इधर प्रभुपाद जी लिखते हैं, ये जो चोर डाकू ये सब लोग जो हैं ये वर्णाश्रम को छिन्ना भिन्न कर देंगे, जो कि स्वयं भगवान ने रचना किया। भगवत रचित राजन भिद्येरान बत दस्युभिः वर्णाश्रम निबंधना, ये जो निबंधन है वर्णाश्रम के, जो रूल्स रेगुलेशन है, सब कुछ ब्रेक कर देंगे। कौन? ऐसे लोग बोलते हैं दुष्ट लोग। जो दुष्ट लोग मतलब कौन? ये समाज का जो नुकसान कौन पहुंचाते हैं? ऐसे लोग जो वर्णाश्रम का पालन नहीं करते हैं और उसको उल्टा पुल्टा कर देते सब। तो यहाँ पे बहुत सारे चीज़ है समझने का, तो प्रभुपाद जी लिखते हैं। तो ये जो है राजा का कर्तव्य है वर्णाश्रम का धर्म का पालन भी करना और संरक्षण भी करना, और देखे कि लोग वर्णाश्रम धर्म पालन करें, क्योंकि जो वर्णाश्रम धर्म पालन करने से क्या होता है, एक व्यक्ति को आध्यात्मिक प्रगति करने के लिए पूरा समाज को एक अच्छा अवसर सुविधा मिलता है आध्यात्मिक प्रगति करने के लिए। कैसा? क्योंकि वर्णाश्रम मतलब क्या है, यहाँ पे प्रभुपाद जी समझाते हैं हमको इस श्लोक में और एक श्लोक के तात्पर्य में सब मिला के बता रहे हैं हम। तो यहाँ पे अपने ये जन्म से नहीं होता है, कोई व्यक्ति ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र जन्म से कोई नहीं होता है, और प्रत्येक रूप से कलयुग में कलौ शूद्र संभवात, सब लोग कलयुग में जन्म से शूद्र ही है।
संस्कारात बजे संस्कारात भवे द्विज, संस्कार से द्विज बनते, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य। तो ये जो ट्रेनिंग देना पड़ता है, ये ट्रेनिंग से और हर एक व्यक्ति को अपना गुण कर्म के अनुसार वो जन्म लेता है, राइट। तो उनका गुण कर्म से हिसाब से गुरु उनको ट्रेन ट्रेनिंग करते हैं, हम्म, और उनको उसके हिसाब से द्विजा बनाते। तो मतलब क्या है, हर एक व्यक्ति जो है गुण कर्म के हिसाब से बेसिकली वो काम करेगा, वही वर्णाश्रम है, सिंपल है। उनका गुण और कर्म कैसा है, जैसे उसके गुण कर्म है उसके हिसाब से वो ब्राह्मण बनता है, क्षत्रिय बनता है, और उसका जैसे ट्रेनिंग उसी के हिसाब से ट्रेनिंग भी दिया जाता है गुरु के माध्यम से गुरुकुल में। तो इसके इससे बाद जैसे क्या होता है, जैसे आजकल जो है स्कूल का जो भी सिस्टम है, स्कूल कॉलेज, उसमें सबको एक ही तरह का सिस्टम का ट्रेनिंग रहता है। ये गड़बड़ है, क्योंकि सब व्यक्ति जो एक मनोभाव के, एक साइकोफिजिकल नेचर के, एक गुणकर्म के, एक कैरेक्टर के, एक इंटेलिजेंस के नहीं रहते। आप देख सकते हैं बच्चे, राइट। कोई व्यक्ति एक कोई सब्जेक्ट में अच्छा रहता है, कोई व्यक्ति खेल कूद में अच्छा रहता है, कोई व्यक्ति आर्ट्स म्यूज़िक में अच्छा रहता है, कोई व्यक्ति हाँ मेहनत करने में, बॉडी बिल्डिंग में अच्छा रहता है। हर एक व्यक्ति जो है कोई लड़ाई झगड़ा करने में अच्छा रहता है। सो एक एक व्यक्ति जो है एक एक चीज़ में, एक व्यक्ति पढ़ाई लिखाई में भी अच्छा रहता है। तो अलग अलग जो व्यक्ति रहता है उसका अलग अलग चेतना रहता है, भावना रहता है, गुण और कर्म रहते हैं। तो उसके अनुसार शिक्षण प्रशिक्षण देना चाहिए। वो है गुरुकुल का सिस्टम जो प्योर साइंटिफिक सिस्टम है। जो अभी का जो एजुकेशन सिस्टम है प्योरली अनसाइंटिफिक है, क्योंकि सब जैसे भी है सबको एक ही एजुकेशन ट्रेनिंग दिया जाता है और तुलना किया जाता है। जो ज़्यादा रटा कर सकता है, जो ज़्यादा रटा मार सकता है उसको फर्स्ट रैंक बोला जाता है, बुद्धिमान बुद्धिमान व्यक्ति बोला जाता है। और बेचारा जो उतना रट नहीं पाता है, उतना पढ़ नहीं पाता, उसको बोला जाता है बुद्धू है तुम। ये गलत है, ऐसा नहीं, कोई बुद्धू नहीं है। हर एक व्यक्ति का अलग वर्ण है, और अलग अलग वर्ण रहता है हर एक व्यक्ति को। <coughs> तो जो व्यक्ति जिस चीज़ को अच्छी तरह से कर सकता है उस व्यक्ति को उस विषय में प्रशिक्षण दिया जाता है। ये गुरुकुल का साइंटिफिक सिस्टम है, देखिए कितना एडवांस है। और आजकल का जो सिस्टम जो है एजुकेशन सिस्टम, ये ब्रिटिश वाले दिए है, इसमें कुछ साइंस नहीं है, लॉजिक नहीं है, बुद्ध का सिस्टम है। सब लोग इस ऐसे सिस्टम से पास होके आप देखिए सब शूद्र बन रहे हैं। मतलब सब लोग क्या है, शूद्र मतलब जो है जो तनख्वाह पे काम करता है, सैलरी पे। जैसे बड़े बड़े इंजीनियर भी हो सकते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी हो सकते हैं, मतलब वो वैदिक वर्णाश्रम कैटेगरी के अनुसार शूद्र के नीचे ही आते हैं, क्योंकि वो लोग तनख्वाह लेके कुछ स्किल्ड लेबर है, कुछ स्किल सीख लिया है कंप्यूटर का, कोडिंग वोडिंग कैसा करना है। तो अभी बच्चों को छोटे बच्चे से ही कोडिंग वोडिंग सिखाते हैं क्योंकि शूद्र बनाना चाहते हैं। स्कूल में, कॉलेज में ये सब शूद्र एजुकेशन, ये सब स्लॉटर हाउस है, इसमें धर्म के बारे में इधर कुछ नहीं बताया जाता है स्कूल में, कॉलेज में। तो इसमें क्या है, इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं ऐसे एजुकेशन सिस्टम जो है धर्म का बारे में शिक्षा नहीं देते और सिर्फ पैसा कैसे कमाना है, जॉब कैसे लाना है, नौकर कैसे बनना है, नौकरी कैसे लाना है, इसी के बारे में शिक्षा दिया जाता है। तो ये इसलिए गलत सिस्टम है ये। और लोग आजकल और एक गलत सिस्टम जो बना के रखा है, कैस्ट सिस्टम बोल के, ये भी गलत है। जो कि बोलते हैं कि मैं ब्राह्मण के परिवार में जन्म लिया हूँ तो मैं ब्राह्मण हूँ, मैं क्षत्रिय के परिवार में जन्म लिया हूँ सो मैं क्षत्रिय हूँ, ये भी गलत है। ऐसा कोई जन्म से कोई ब्राह्मण नहीं होता है, उनके गुण कर्म से कोई ब्राह्मण हो सकता है। ये सब गुण कर्म के बारे में, ब्राह्मण के क्या गुण है, क्या कर्म करना चाहिए, वो भगवत गीता में दिया हुआ है। ऐसे क्षत्रिय को भी कौन से गुण हैं और क्या कर्म करना चाहिए वो भी भगवत गीता में दिया। ऐसे वैश्य और शूद्र धर्म भी हमारे भगवत गीता में, भागवत में भी दिया हुआ है। तो इससे हमको समझना चाहिए। इसलिए भागवत और गीता का जो है ये बहुत प्रामुख्यता है, सबको पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। और ये जो पढ़ के और दूसरे को सिखाते वो ब्राह्मण का काम है, ब्राह्मण का कर्तव्य है। मगर ऐसे ब्राह्मण को तैयार करने का जो सिस्टम है वो इस मॉडर्न सिस्टम जो है, आधुनिक एजुकेशन सिस्टम में नहीं है। तो ये बहुत बड़ा एक डिफिशियंसी आज के एजुकेशन सिस्टम का, जहाँ पे भगवत गीता भागवत जैसे ज्ञान को पढ़ाया नहीं जाता है। बहुत बड़ा डिफिशियंसी है, जिसके वजह से क्या हो रहा है, लोग सब शूद्र बन जा रहे हैं। हाँ, वहाँ पे ना क्षत्रिय का ट्रेनिंग दिया जाता है, ना वैश्य का ट्रेनिंग दिया जाता है, ना ब्राह्मण का ट्रेनिंग। सिर्फ कैसे नौकर बनना है, मतलब सिर्फ शूद्र का ट्रेनिंग दिया जा रहा है। और लोग भी आ, उसी के ट्रेनिंग में जा रहे हैं। प्रभुपाद जी लिखते हैं एक तात्पर्य में यहाँ पे कि ब्राह्मण का परिवार में जन्म लिया, बोलता मैं ब्राह्मण हूँ, पर काम क्या कर रहे हैं शूद्र का। क्यों? क्योंकि सिस्टम ऐसा है, एजुकेशन सिस्टम में डाल दो वो शूद्र बन जाएगा बाय डिफॉल्ट। मगर फिर भी कुछ लोग हैं जो एजुकेशन सिस्टम में जमता नहीं है, वो लोग बाहर आ जाते हैं और उनका सक्सेसफुल नहीं है एजुकेशन में, मगर वो लाइफ में कुछ बहुत बड़ा कार्य कर दिए, बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गए, या कभी कभी बहुत बड़े हाँ ने, नेता बन जाते हैं, क्योंकि उन लोग का उसमें वो नेचर है। तो एजुकेशन सिस्टम कितना दिन दबाएगा, फिर भी वो जब बाहर निकलते हैं तो उनका नेचर बाहर आ जाता है और कुछ लेट हो जाता है, मगर फिर भी वो सक्सेसफुल हो जाते हैं। कुछ कुछ माता पिता है जो बुद्धिमान रहते हैं, वो समझ लेते हैं कि मेरा जो लड़का है उसको पढ़ाई लिखाई में इंटरेस्ट नहीं है, उनको स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है, ठीक है उसको स्पोर्ट्स सिखाते, वो बहुत बड़ा क्रिकेट स्टार, फिल्म स्टार या कुछ तो बन जाता है, या कुछ तो सेलिब्रिटी बन जाता है, क्योंकि उसमें उसका अभिरुचि है। हाँ, वो देखते हैं कोई लोग किसी लोग को ऐसे एक एक फील्ड में जो अभिरुचि रहता है, आर्ट्स में हो तो बड़ा आर्टिस्ट बन जाएगा, वो पेंटर बन जाएगा, म्यूजिशियन बन जाएगा। तो बेसिकली क्या है, हर व्यक्ति को इंजीनियर डॉक्टर ही नहीं बनाना है ज़बरदस्ती, क्योंकि उसमें हाँ अमेरिका जाएगा, इंजीनियरिंग करेगा, आईआईटी में जाएगा, आईआईएम में जाएगा, तो बहुत बड़ा तनख्वाह मिलेगा, बहुत बड़ा नौकर बनेगा। ये नौकर बने के नौकर बनाने के चक्कर में पूरे जो है संसार में सब माता पिता लग गए, मेरे बेटे को बेटी को कैसे भी बड़ा नौकर बनाऊंगा।
तो ऐसा मत बनाइए। आपको देखना है वैदिक वर्णाश्रम सिस्टम जो है उसमें बताया गया है कि जिसका नेचर गुण कर्म जैसा है उसके अनुसार उनको शिक्षा देना चाहिए। वो देखना चाहिए माता पिता और गुरु को, ये उनका काम है कि मेरे जो संतान है या जो मेरे स्टूडेंट है उनका क्या नेचर है, उसके अनुसार उनको एंकरेज करना चाहिए, ट्रेनिंग देना चाहिए। आइंस्टाइन शायद एक बार बताते हैं कि आ, अगर कोई कंपटीशन लगाते हैं पेड़ चढ़ने का, बंदर का और मछली का, और बोलता है बंदर इंटेलिजेंट है, मछली बुद्धू है, तो दिस इज़ रॉन्ग कंपैरिजन, है ना, ये गलत कंपैरिजन है। मछली जो है अपना जो उसका एक्सपर्टाइज है उसको पानी में देंगे तो पानी में वो स्विमिंग करने में उसका एक्सपर्टाइज है, पेड़ चढ़ने में नहीं है मछली को। पेड़ वो चढ़ सकता है बंदर। तो इसलिए कोई बंदर के जैसे, कोई मछली के जैसे, मतलब हर एक का अलग अलग नेचर है, अलग अलग टैलेंट, अलग अलग स्किल है। तो सबको एक जगह लगा के एक ही क्राइटेरिया, एक ही बैरोमीटर पे जज करना सबसे बड़ा मूर्खता है जो आज के एजुकेशन सिस्टम में पड़ा हुआ है। क्योंकि पहले इस क्लास से लेके दसवीं या बारहवीं तक तो सबको एक ही सब्जेक्ट सबको पढ़ना चाहिए, ये तो जो एक गड़बड़ है। <coughs> मगर जो वैदिक सिस्टम में ऐसा नहीं था। तो देखा जाता था कि कौन क्या है, गुण कर्म, गुरु और माता पिता, और फिर उनको उस हिसाब से ट्रेनिंग, शिक्षण, एजुकेशन दिया जाता था। जिसके वजह से क्या लाभ है? लाभ यह है कि वो व्यक्ति जो है उसका जो नेचर है उसके हिसाब से जब काम करता है वो सक्सेसफुल होता है जीवन में, वो सक्सेस का रुचि देख सकता है, वो आनंद पा सकता है अपने काम में, और आनंद से वो अपना काम कर लेगा। जो उसका जो भी काम है, जो भी सर्विस है, या जो भी हो, जॉब हो, बिजनेस हो, या एडमिनिस्ट्रेशन हो, या टीचिंग हो, जो भी प्रोफेशन हो, या जो भी वो कर रहा है उसका नेचर के हिसाब से वो बहुत सेटिस्फाइड रहेगा, वो आनंद से रहेगा। और वो अभी क्योंकि उसका मन शांत है और अच्छा सक्सेसफुल है, वो, वो अभी जो है आ, उसको टेंशन नहीं है कि मैं कैसे जीऊँगा, मेरा करियर क्या होगा, उसको पता है मैं आराम से जी लूँगा, मेरे को तो इसमें एक्सपर्टाइज है, मेरे फील्ड में वो जा रहा है। तो फिर वो जो है सब लोग जो है वो शांति से रहेंगे और सब लोग अच्छी तरह से काम करेंगे और सब लोग एंगेज रहेंगे। जैसे आजकल अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम है, अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है? अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट इसीलिए है आ, क्योंकि रिसर्च बताता है कि अनएम्प्लॉयमेंट इसलिए क्योंकि बहुत सारे जो लोग हैं डिग्री लेके बैठा है मगर वो काम करने का योग्यता नहीं है, उसको काम करना ही नहीं आता है, स्किल नहीं है उनके पास, सिर्फ डिग्री है, कैसे कि रटा मार के पास कर लिया, डिग्री आ गया, पास हो गया एग्जाम, बस। मगर अभी उनको काम ही करना नहीं आता है तो फेल हो जाते हैं इंटरव्यू में। इंटरव्यू बोल तो टेंशन टेंशन हो जाता है। क्यों टेंशन हो जाता है? क्योंकि आता नहीं। जिसको आता है उसको टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है।
तो इसलिए जो आर्टिफिशियली कंपटीशन कर रहा है, वो व्यक्ति सोच रहा है मेरा होगा नहीं होगा नहीं, सीट आएगा नहीं आएगा, रैंक आएगा नहीं आएगा, पास होगा नहीं होगा, जॉब लगेगा नहीं लगेगा, इतना टेंशन क्यों? क्योंकि उसको पता है कि मैं उतना एक्सपर्ट नहीं हूँ, मेरे से बहुत सारे एक्सपर्ट लोग हैं, तो कंपटीशन में मैं सक्सेस नहीं होऊंगा शायद। उससे बहुत स्ट्रेस होता है, बहुत दबाव होता है। आप बोलेंगे चलिए आओ भगवत गीता क्लास में आओ, हरे कृष्णा जप करते, कीर्तन करते, भगवत धाम जाते, उनको बोलते अरे इतना स्ट्रेस में अब यार करियर क्या होगा, मेरे को जॉब मिलेगा नहीं, मैं इतना टेंशन में हूँ, अभी ये सब बाद में जब सेटल हो जाएंगे लाइफ में तब, और वो ज़िंदगी पूरा सेटल होने में लग जाता है। क्योंकि जब जॉब भी आता है, क्योंकि वो अपना फील्ड से नहीं गया, अपना नेचर के हिसाब से काम नहीं कर रहे हैं, उसको हर समय टेंशन रहता है, वो हर जगह पे फेल होते रहता है, तो इसलिए वो पूरा लाइफ जो है बहुत बर्बाद हो जाता है उनका। ये बहुत बड़ा साइंस है, जो वैदिक साइंस है, वैदिक सिस्टम है, वर्णाश्रम सिस्टम बहुत एडवांस सिस्टम है, जिसके वजह से क्या है, ये वैदिक वर्णाश्रम सिस्टम ऐसा एस्टेब्लिश है कि लोग जो है अभी उनके पास समय ले निकाल सकते हो, क्योंकि उनको पता है उनका काम एक्सपर्ट है वो अपना काम करने में, तो आराम से बहुत कम समय में अपना काम लिपटा लेगा, भौतिक काम, फिर उनके पास समय रहेगा वो आध्यात्मिक कार्य करने के लिए। ये इंपॉर्टेंट है। <laughs> अभी क्या है, लोग अपना भौतिक में एक्सपर्टाइज ठीक से है नहीं, तो वो उसी में एक्सपर्ट होने में लग गए पूरा ज़िंदगी, और उनके पास समय ही नहीं रहते, हर समय टेंशन टेंशन में रहते। बट आप देखेंगे अभी भी कुछ लोग हैं जो मैं देखा हूँ, मेरे को पता है एक व्यक्ति है, वो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, उसको पढ़ने वढ़ने में रुचि भी नहीं है, वो बिजनेस में लग गया। जब मैं स्कूल में, हाई स्कूल में था तभी से बिजनेस में लग गया वो लड़का, और अभी अच्छा बिजनेस कर रहा है, लाखों रुपए कमा रहा है, आराम से वो भक्ति भी कर रहा है, उसको प्रॉब्लम नहीं है। जब वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड हो या टेंथ स्टैंडर्ड हो, जिसमें पढ़ाई नहीं चल रहा था, उसको बिंदास था, उसको पता है मैं तो बिजनेस करने वाला हूँ, मेरे को बिजनेस आता है अच्छा, वो बिजनेस कर रहा है। और उस समय सब लोग बोल रहे हैं पढ़ाई नहीं लेकर कर रहा है, पढ़ाई नहीं कर रहा है, बुद्धू है बुद्धू है, मगर वो केयर नहीं किया, आज वो अच्छा है। और बहुत लोग जो मेहनत करके रट्टा मार के पास कर ही लिए, मगर अभी जॉब नहीं मिल रहा है, घर में बैठा है। तो इसलिए हर एक व्यक्ति को पहचानना चाहिए और उसके लिए गुरु और माँ बाप मदद करना चाहिए। ऐसा नहीं कि पहले से ही माँ बाप जब पैदा हो जाते हैं इसको इंजीनियर बनाना है, हाँ, टोप देते हैं उसको, इंजीनियर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, ऐसा नहीं, ये गलत है। मैं कितने कितने प्रिंसिपल लोग को भी देखा हूँ जो लोग ऐसे गलतियाँ किया है उनके बच्चों के साथ, <coughs> उनको जो इच्छा नहीं है ऐसे फील्ड में उनको ज़बरदस्ती घुसा दिया, और उसके बाद में वो लोग सुसाइड कर रहा है, डिप्रेशन में चला जा रहा है, क्योंकि वो अपने नेचर के अगेंस्ट जाके वो पढ़ाई लिखाई कर रहा है और जॉब कर रहा है, तो उनका ज़िंदगी बर्बाद हो गया। और उनका प्रिंसिपल है और उनका माता पिता लोग, और उन, वो मेरे से पूछ रहे कैसे हमारा इतना समस्या में चल रहे हैं हम।
तो इसलिए हम देखें कि समाज में वैदिक वर्णाश्रम सिस्टम का जो प्रिंसिपल है, मुख्य रूप से प्रिंसिपल से पालन नहीं हो रहा है, इसके वजह से क्या हुआ, बहुत समस्या खड़ा हो गया, अशांति, टेंशन, स्ट्रेस, शांति नहीं है। इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं कि अगर ये है सही से वर्णाश्रम सिस्टम पालन करेंगे तो समाज में शांति, हाँ, समृद्धि दोनों भी रहेगा और आध्यात्मिक प्रगति होता है। तो आध्यात्मिक प्रगति करने के लिए बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर, अच्छा एटमॉस्फेयर बनता है। जैसे हमने बोला है ना, जो व्यक्ति एक्सपर्ट होता है वो आराम से ख़त्म कर लेता है अपना काम, तुरंत ख़त्म कर लेता है और टाइम निकाल लेता है भगवान का भक्ति करने के लिए, और भगवान का भक्ति आराम से कर सकता है। उनको टेंशन नहीं है कि मेरा जॉब क्या हो जाएगा, मेरा बिजनेस क्या हो जाएगा, उनको पता है कैसे मैनेज करना है, क्योंकि वो उसका एक्सपर्टाइज है उसमें। तो ऐसे जब वर्णाश्रम सब अपने नेचर के अनुसार अपना जो सेवा करते हैं और फिर टाइम निकाल के भगवान का भक्ति कर सकते हैं, इससे आध्यात्मिक प्रगति हो सकता है। ये असली प्रगति है, इसको आर्यन सिविलाइजेशन, आर्यन सभ्यता, आर्यन संस्कृति कहते हैं। ये वैदिक वर्णाश्रम सिस्टम है। हम्म। तो यहाँ पे यही चीज़ बता रहे हैं कि अभी क्यों अभी बिगड़ गया, अभी जो जातिवाद बन गया, कैस्ट सिस्टम बन गया, क्या बोलते पता नहीं <laughs> इंग्लिश का ट्रांसलेशन तेलुगु हिंदी में, कैस्ट सिस्टम जो आ गया ये गड़बड़ सिस्टम है। कैस्ट सिस्टम इसमें बहुत गड़बड़ है, क्योंकि लोग बोलते हैं मैं ब्राह्मण के परिवार में जन्म लिया हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ और कोई ब्राह्मण नहीं बन सकता, मगर उसको भगवत गीता भागवत कुछ पढ़ा ही नहीं वो व्यक्ति, उसको कुछ आता ही नहीं, शास्त्र ज्ञान है ही नहीं, और ब्राह्मण का कार्य भी नहीं कर रहा है, कर रहा है शूद्र का कार्य, कहीं जाके जॉब, जॉब लगा हुआ है, नौकरी के लिए ढूंढ रहे हैं। तो वो कर रहा है शूद्र का काम, बोलता है मैं ब्राह्मण हूँ क्योंकि मैं ब्राह्मण के, ब्राह्मण के परिवार में जन्म लिया हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ। ऐसे ब्राह्मणवाद या जो क्षत्रियों में क्षत्रियवाद या जातिवाद में बैठ गया। ये इंडियन कैस्ट सिस्टम जो बोलते हैं ये इंडिया का नहीं है, ये वैदिक नहीं है, ये क्लियरली हमको समझना है, कहीं भी नहीं दिया गया ऐसा। हम्म? तो यहाँ पे हम भगवत गीता में भागवत में दोनों जगह देखते हैं कि मुख्य रूप से यहाँ पे बताया गया है, हम्म, जन्म कर्म <coughs> सॉरी कृष्ण स्वयं बोलते हैं ना, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभागशः। सो ये भगवान ने सृष्टि किया चातुर्वर्ण, चतुर्वर्ण जो है ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, भगवान रचित है ये। यहाँ पे बताया गया ना, भगवत रचित राजन, कर्दम मुनि बोल रहे स्वयंभू को ये भगवान का रचना किया हुआ है, तो इसको कोई मिटा नहीं सकता। मतलब समाज में आप कितना भी चाहे कुछ भी कर लीजिए, समाज में चार वर्ग के लोग मिलेंगे मिलेंगे, चाहे आप नाम हटा दीजिए, ब्राह्मण ये सब नाम हटा दीजिए, नाम चेंज कर दीजिए, मगर एक कैटेगरी के लोग रहेंगे। मतलब कोई बहुत बुद्धिमान व्यक्ति रहता है जो अच्छा पढ़ा लिखा कर सकता है, अच्छा से समझ सकता है और दूसरे को समझा सकता है, ये कैटेगरी रहेगा, इंटेलिजेंट लोग का कैटेगरी रहेगा ही। और एक जो एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है, पालन कर सकता है, नेता है, नेता का कैटेगरी रहेगा ही। और एक और या आर्मी जो रक्षण कर सकता है, दूसरे को प्रोटेक्ट करना चाहता है, धर्म का रक्षा करना चाहता है, ये कैटेगरी रहेगा ही, पुलिस आर्मी सब। <coughs> और बिजनेस करने वाले रहेंगे ही, जो व्यापार व्यवसाय करना चाहते हैं वो रहेंगे ही।
एक कैटेगरी लोग। और कैटेगरी लोग रहेंगे जो नौकरी नौकरी ढूंढते रहेंगे, जो कहीं ना कहीं नौकरी लगा, नौकरी के लिए लगे रहेंगे। तो ऐसे चार कैटेगरी आपको मिलेंगे ही मिलेंगे समाज में, ये फिक्स है, इसको कोई बदल नहीं सकता है। आप नाम हटा दीजिए ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य, इसको हटाओ, इससे बहुत समस्या हो रहा है समाज में, सब प्रॉब्लम यही समस्या, ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र वैश्य अपने जाति के लिए लड़ रहे, इसलिए सब समस्या, इंडियन क्या सिस्टम में समस्या, इंडियन का सिस्टम में समस्या। बट ये इंडियन सिस्टम में समस्या नहीं है, ये गलत तरीके से उपयोग करा जा रहा है। क्यों ऐसा हुआ गलत तरीके से? क्योंकि प्रभुपाद जी यहाँ कहते हैं कि ऐसा क्यों जो इंडियन का जो वर्णाश्रम सिस्टम जो है उसको बिगड़ के ऐसा इंडियन कैस्ट सिस्टम बन गया, कैसा हो गया ये? क्योंकि हम बहुत ज़्यादा फॉरेनर पे निर्भर बन गए। मतलब जब इस सिस्टम हमने बताया ना, ये जो एजुकेशन सिस्टम हो, ये ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम है, अपना भारतीय संस्कृति का गुरुकुल है सिस्टम है, ये ऐसा एजुकेशन सिस्टम नहीं है जो अनसाइंटिफिक है। सो यहाँ पे जो है ऐसे फॉरेनर के ऊपर निर्भर किया जो लोग की वर्णाश्रम को पालन नहीं करते। जो अभी जो भी सिस्टम एजुकेशन सिस्टम वो तो वर्णाश्रम को पालन नहीं करता है, हाँ, उसको वर्णाश्रम समझ में ही नहीं आता है। तो इसलिए ये जो है गलत हो गया पूरा, क्योंकि सही से ट्रेनिंग दिया नहीं जा रहा है शास्त्र से, इसको बंद कर दिया है ट्रेनिंग सिस्टम को। तो बंद कर दिया तो क्या हो गया, वो धीरे धीरे जो भी है ब्राह्मण के पुत्र सोच रहा मैं ही ब्राह्मण हूँ, और ऐसा नहीं है, वैदिक सिस्टम ये नहीं है। इसलिए इसको कभी ख़त्म नहीं कर सकते कोई भी। वर्णाश्रम हर समय रहेगा, मतलब चार वर्ण के लोग हर समय रहेंगे समाज में। जैसे कि बादल जितने भी हो सूरज को <coughs> ढक दे, मगर सूरज तो रहता ही है और सूरज का प्रकाश कहीं ना कहीं दिख ही जाता है। सो हर समय सूरज तो रहता ही है, सूरज को बादल ढकने के वजह से सूरज ख़त्म नहीं हो जाता है। हम्म। और वैसे ही यहाँ पे जो है वर्ण रहते ही रहते हैं, मगर इसको अगर हम सही से वर्णाश्रम को स्थापित करें तो सब शांति और समृद्धि से और आध्यात्मिक प्रगति कर सकते हैं। हम्म? यही चीज़ प्रभुपाद जी यहाँ पे कहे हैं। ओके, अधर्मश्च समेधेत लोलुपैर्व्यङ्कुशैर्नृभिः शयान त्वयि लोकोऽयं दस्युग्रस्तो विनंक्ष्यति। तो यहाँ पे बता रहे कि इफ़ यू, अगर आप धर्म का रक्षा करने का, प्रजा का रक्षा करने का, ये सब चीज़ आप छोड़ देंगे तो फिर क्या होगा, ये आप नहीं करेंगे इस तरह से सब पर्यटन नहीं करेंगे, धर्म का रक्षा नहीं करेंगे तो क्या होगा, तो फिर बहुत सारे लोग जो बहुत लोभी और ग्रीडी लोग हैं, हाँ, वो जो बहुत धन चाहते हैं वो लोग लूटेंगे, चोर डाकू बढ़ जाएंगे, जिससे पूरा संसार में या ये जगत में बहुत सारा उत्पात मच जाएगा, नाश हो जाएगा, विनाश हो जाएगा सब कुछ। इसलिए तो इसलिए प्रभुपाद जी ये चीज़ बार बार लिखते हैं। हम्म, तो हम तीनों परपट का एक ही बार मोरलेस बता दिए। जैसे प्रभुपाद जी लिखते हैं, जैसे अभी एक इलेक्ट्रिशियन हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर का जैसे दरकार है, वैसे ही सही ब्राह्मण, सही क्षत्रिय, सही वैश्य का भी शिक्षण दे के वैसे तैयार करना भी दरकार है और ज़रूरत है, बता रहे हैं यहाँ पे। सो तब नेक्स्ट, अतापि पृच्छे त्वं वीर यदर्धं त्वं इहागतः तद्वयं निर्व्यलीकेन प्रतिपद्यामहे हृदय। ये सब ये आपका ड्यूटी आप कर रहे हैं, फिर भी मैं पूछना चाहता हूँ मुख्य रूप से आज आप मेरे कुटीर में आए तो कुछ तो खास कारण हो ही सकता है। जो भी कारण है आप बताइए, जो मेरे को करना है सेवा, मेरा कर्तव्य जो है मैं अवश्य ही पूर्ण करूँगा आपका, जो भी जिस कारण से आप मेरे कुटीर में आए हैं। निस्संकोच होकर आप बताइए, मैं निस्संकोच होकर मैं आपका सहायता करूँगा, ये वो कार्य करूँगा। तो इस तरह से यहाँ पे कर्दम मुनि फाइनली पूछ लिए स्वयंभू मनु को। तो इस तरह से देखिए ब्राह्मण और क्षत्रियों के बीच में एक समन्वय रहता है, एक अच्छा संबंध रहता था। ये वैदिक संस्कृति सभ्यता, ऐसे नहीं कि ब्राह्मण क्षत्रिय लड़ते रहेंगे, ब्राह्मण शूद्र लड़ते रहेंगे, ये वैदिक संस्कृति सभ्यता नहीं है। बल्कि हम जैसे बताया है कि ब्राह्मण का एक कार्य है वो करेंगे जिससे समाज में बाकी तीनों वर्गों को सहायता होता है। जैसे यहाँ पे बताया ना, ये ब्राह्मण क्षत्रिय दोनों का हेल्प, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, इसको बोलते हैं क्षत्रम द्विजत्वम, मतलब क्षत्रिय और जो है यहाँ पे ब्राह्मण, जो दोनों एक दूसरे को हेल्प कर रहे हैं। क्यों? इस तरह से सब लोग मिलके भक्ति में प्रगति करें। हम्म? क्योंकि ब्राह्मण जिस चीज़ में एक्सपर्ट है वो शास्त्र पढ़ सकता है, जीवन का उद्देश्य समझ सकता है, दूसरे को समझा सकता है, दूसरे को सही मार्गदर्शन कर सकता है, वैसे इस दूसरे को सही सुझाव भी दे सकता है। यहाँ पर राजा को भी सुझाव दे सकते हैं, सही मार्गदर्शन कर सकता है, सही शिक्षण दे सकता है। तो ये काम ब्राह्मण करता है। और मतलब क्षत्रिय जो है वो किसी को रक्षा प्रदान कर सकता है, उसके पास बल है, वो अपना बल का शक्ति उपयोग करके धर्म का रक्षा कर सकता है, ब्राह्मणों का रक्षा कर सकता है, गायों का रक्षा कर सकता है, प्रजा का रक्षा कर सकता है। तो इसलिए ये ब्राह्मणों को भी रक्षा की ज़रूरत है, दुष्ट लोगों से, क्रिमिनल लोगों से, चोर डाकू लोगों से। तो कौन उनको बचाएगा? क्षत्रिय बचाएंगे। क्षत्रिय रक्षण प्रोवाइड करेंगे, ब्राह्मण को भी रक्षा करेंगे, सबको रक्षा करेंगे। समझे? अभी समाज में हर चीज़ को, हर एक व्यक्ति को धन, रिसोर्सेस का ज़रूरत है, हम्म? तो, तो इसलिए धन का, धान्य का, दोनों का भी ज़रूरत है। तो ये जो वैश्य है उसका उत्पादन करते हैं, मगर वैश्य को ये उत्पादन करने के लिए उनको भी शत्रु से, सब लोगों से राजा रक्षा करते हैं उनको। और ब्राह्मण जो है उनको भी बचपन में जितना भी उनको ज्ञान चाहिए, उनका बिजनेस करने के लिए भी थोड़ा ज्ञान चाहिए होता है ना, थोड़ा बेसिक एजुकेशन जो चाहिए होता है, थोड़ा सा ABCD और थोड़ा सा लिखना पढ़ना तो चाहिए, उतना तो ब्राह्मण उनको शिक्षा दे ही देते हैं।
तो और उनको भी जैसे हाँ धार्मिक पथ में वो जो भी व्यवसाय करेंगे या व्यापार करेंगे, सही से मार्गदर्शन, जीवन का उद्देश्य भगवत धाम जाने के लिए, सबके लिए मार्गदर्शन तो ब्राह्मण करते सबको, तो वैश्य को भी करेंगे। तो मगर ये तीनों वर्गों लोगों को भी बहुत सारे चीज़ों में सहायता का ज़रूरत रहता है। हम्म, लेबर का बहुत ज़रूरत रहता है। हर चीज़ में कुछ ना कुछ स्किल्ड लेबर, एक एक लेबर में बहुत कैटेगरी है, बहुत सारे स्किल्स है। जैसे एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है जो मतलब वो कुछ प्रॉब्लम है कंप्यूटर में उसको रिपेयर कर सकता है, सॉल्व कर सकता है। हार्डवेयर इंजीनियर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ये लोग। ऐसे जो मोची है वो चप्पल रिपेयर कर सकता है, मतलब कुछ ना कुछ रिपेयर कर सकते हैं लोग। जो इलेक्ट्रिशियन है वो इलेक्ट्रिकल रिपेयर कर सकता है। तो ये सब एक जो लेबर कैटेगरी है। तो ये सब जो है फिर सब लोग, ऐसा लोग भी ज़रूरत है जो कि तीनों वर्गों को उनका मदद लगता है। क्योंकि अगर ब्राह्मण भी घर में रहता हो या क्षत्रिय भी घर में रहता है या वैश्य भी घर में रहता है तो घर बनाने वाला मिस्त्री चाहिए, तो वो एक शूद्र का ज़रूरत सबको है। तो इसलिए सब लोग अपना अपना कार्य करते हैं, सब लोग को एक दूसरे का ज़रूरत है, सब लोग एक दूसरे के साथ इस तरह से समन्वय में रहते, कोऑपरेशन में रहते, म्यूचुअल कोऑपरेशन में, जिसके वजह से यहाँ पे जो है <coughs> सब लोग मिलके आध्यात्मिक प्रगति या आध्यात्मिक अभिवृद्धि कर सकते हैं और शांति और समृद्धि भी समाज में हो सकता है। यही इस उद्देश्य है इस वर्णाश्रम धर्म का जो प्रभुपाद जी यहाँ पे हमको बता रहे हैं। तो यही पे हम इस श्लोक से समाप्त करते हैं, अध्याय भी समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, समवेत गौर भक्त वृंद की जय, निताय गौर सीतानाथ प्रेमानंदे हरि हरि बोल।